हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको देसी मसाला अंडा शाकशुका की रेसिपी बताऊंगी। इसके लिए मैंने तीन प्याज को बारीक काट लिया है और दो टमाटर का प्यूरी बना लिया है, तीन हरी मिर्च लिया है और थोड़े से लहसुन को भी बारीक काट लिया है। उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम तेल डालेंगे और जब तेल गर्म हो जाए उसमें थोड़ा सा हम एक चम्मच के लगभग जीरा डालेंगे और उसके बाद कटे हुए लहसुन को भी हम डाल देंगे। जब ये दोनों अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो बारीक कटे हुए सारे प्याज को हम इसमें डाल देंगे और इसको बहुत ही अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका रंग सुनहरा ना हो जाए। हमारे प्याज फ्राई हो रहे हैं। उसके बाद जब ये फ्राई हो जाएंगे तब हम इसमें कटे हुए हरी मिर्च को भी मिला देंगे। देखिए हमारे प्याज बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें टमाटर की जो प्यूरी हमने बना के रखी थी उसे भी हमें, हम इसमें मिला देंगे और धीरे-धीरे इसे चलाएंगे। देखिए हमारी जो मिश्रण है वो धीरे-धीरे फ्राई हो रही है। अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी मिलाएंगे, एक चम्मच जीरा पाउडर मिलाएंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच के लगभग लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च मिलाएंगे और स्वाद अनुसार नमक भी मिला लेंगे। जब अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाए तो ऊपर से हम थोड़ा सा गरम मसाला भी मिला देंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद हम इसमें आप अपनी इच्छा अनुसार जितना आप ग्रेवी चाहते हैं हम इसमें गरम पानी मिलाएंगे और एक दो उबाल आने तक इसको हम रख देंगे, ढक के रख देंगे। जब ये इसमें उबाल आ जाए तब हम इसमें अंडे लेंगे। यहाँ मैंने दो अंडे लिए हैं और अंडों को फोड़कर इसके ऊपर ही हमें इसको रखना है। देखिए मैंने अंडे इस तरह से फोड़ के ऊपर ही इसको यहाँ इस ग्रेवी में हमें डाल देना है और इसको चार से पाँच मिनट तक ढक कर हमें इसे पकाना है। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। हमारी रेसिपी लगभग तैयार है। देसी मसालेदार अंडा शाकशुका की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। धन्यवाद।